इसे देखकर अंग्रेज अपने बाल नोच रहे हैं। अमेरिकी डॉलर की ये हालात हैं कि वो सदमे में जा चुका है, वहीं पूरी दुनिया शौक में है, हैरान है कि भारत ने ऐसे किया तो किया कैसे। वहीं ब्रिटिश मीडिया और ब्रिटेन के लोग यह सोच रहे हैं कि यार हमने तो इस देश को अब से 77 साल पहले बर्बाद करके छोड़ा था, इसके कई हिस्से भी हमने कर दिए थे, इस बात को पूरी तरीके से इंश्योर भी कर दिया था कि यह देश जब तक रहेगा अपने पड़ोसियों से लड़ता रहेगा। कुछ इस तरीके से हमने इसकी बॉर्डर बनाई थी, यानी कि भारत के साथ हम जितना गलत कर सकते थे हमने किया था ताकि ये देश कभी उभर ना पाए, हमसे आगे ना निकल पाए और हमें पछाड़ ना पाए। लेकिन 77 सालों के अंदर ही ये देश ना सिर्फ अपने पैरों पर खड़ा हो गया है, बल्कि आज तो इसने हमें एक ऐसे मामले में पछाड़ दिया है जिसमें हमने कभी सोचा भी नहीं था। लेकिन ऐसा हो क्या गया और ये पूरा मामला है क्या, चलिए मैं आपको विस्तार से सारी चीजें समझाता हूं। दरअसल हुआ यह है कि हाल ही में आरबीआई ने एक रिपोर्ट जारी करी है और इस रिपोर्ट में बताया गया है कि हाल ही के पिछले 2-3 महीनों में आरबीआई ने रिकॉर्ड सोने की खरीद करी है। उदाहरण के लिए इसी साल जनवरी के महीने में आरबीआई ने 8.7 टन, जी हाँ मैं यहाँ पर टन की बात कर रहा हूं, किलो की बात नहीं कर रहा हूं, 8.7 टन सोना खरीदा है। इतना ही नहीं, इसके अगले ही मंथ फरवरी में हमने करीबन 6 टन के करीब सोना खरीदा है। हालांकि जो मार्च का आंकड़ा है वो अभी एक हफ्ता लगेगा आने में, लेकिन फिलहाल अगर हम फरवरी तक का ही आंकड़ा जोड़कर बताऊं मैं आपको, तो भारत के खजाने में जो सोने का भंडार है वो 820 टन पर जा चुका है। जी हाँ, इतना ही नहीं, भारत इस वक्त दुनिया का 8वां सबसे बड़ा सोने का भंडार रखने वाला देश बन चुका है। और सबसे खास बात, हमें सिर्फ 20 टन सोना और खरीदना है, उसके बाद भारत दुनिया में सबसे ज्यादा सोना रखने वाले देशों की सूची में 7वें नंबर पर आ जाएगा। और सबसे अमेजिंग बात पता है क्या है? वो अंग्रेज जिन्होंने कई दशकों तक भारत को लूटा, भारत जो कभी सोने की चिड़िया कहा जाता था और पूरी ग्लोबल जीडीपी का, यानी कि दुनिया की उस समय टोटल जो अर्थव्यवस्था थी उसका 27% भारत कंट्रीब्यूट करता था, यानी कि भारत उस समय दुनिया की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था था। अंग्रेजों ने कुछ सौ सालों में उसे इतना लूटा कि बिल्कुल खाली कर दिया। हमारे देश में खाने के लाले पड़ गए थे, इतनी बुरी स्थिति थी। और अंग्रेजों ने हमारी जितनी भी बॉर्डर थी उसे ऐसे डिजाइन किया ताकि भारत आने वाले सैकड़ों सालों तक अपने पड़ोसियों से लड़ता रहे। यानी कि अंग्रेजों से जो बन पड़ा इन्होंने वो गलत काम भारत के साथ किया। लेकिन आज स्थिति यह है 2024 के अंदर कि आज़ादी के 77 सालों के बाद भारत का जो सोने का भंडार है वो ब्रिटेन से 3 गुना बड़ा हो चुका है। जी हाँ, ब्रिटेन का जो स्वर्ण भंडार है वो 300 टन से भी कम है। वहीं इतना ही नहीं, वो अरब देश जिनकी भारत में खूब वाहवाह होती है कि बहुत अमीर है, बहुत सोना है इनके पास, इनसे ज़्यादा अमीर कोई नहीं है, वो भी भारत के आसपास नहीं है। जो अरब का सबसे अमीर और सबसे ताकतवर देश है सऊदी अरब, उसका भी सोने का भंडार 290 टन के आसपास है, भारत का 820 के भी पार जा चुका है। लेकिन इतना सोना खरीदने के पीछे भारत का मकसद इन छोटे मोटे छुटभैया देशों को पछाड़ना या हराना नहीं है। दरअसल भारत इतना सोना खरीदकर अमेरिकी डॉलर को टक्कर देना चाहता है। आप जानते ही हैं दुनिया भर की करेंसी और मुद्राएं अमेरिकी डॉलर के सामने लगातार कमजोर पड़ रही हैं। इसी वजह से भारत इसे काउंटर करना चाहता है। भारत अपने जो रुपया है उसकी बैकिंग करना चाहता है सोने से, इसीलिए हम अपने खजाने में लगातार सोने की मात्रा बढ़ा रहे हैं। आज की तारीख में स्थिति ये है कि भारत के पास जो 820 टन का सोना है ना, इसकी वैल्यू लगभग बावन बिलियन डॉलर है, 52 बिलियंस डॉलर। और आने वाले समय में ये और भी तेजी से बढ़ेगा क्योंकि हम यूएई के साथ डील कर चुके हैं, जिसके तहत हम उनसे लगातार ज़्यादा सोना खरीदते जाएंगे, अपने खजाने में सोने की मात्रा बढ़ाते जाएंगे, जिससे कि भारतीय रुपये को डॉलर की नहीं बल्कि सोने की बैकिंग मिले और वो ज़्यादा स्टेबल हो। अमेरिकी डॉलर कितनी भी कोशिश कर ले वो भारतीय रुपये को ना गिरा पाए। यानी कि भारत इतना सोना इसलिए खरीद रहा है ताकि भारतीय रुपये के मामले में भी हम डॉलर पर यानी कि एक विदेशी करेंसी पर निर्भर ना हो, इसमें भी हम आत्मनिर्भर बने और अपनी जो करेंसी है उसे ताकतवर बनाए रखें। हालांकि इस मामले पर मैं आपको आगे भी अपडेट देता रहूंगा, इसीलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।